हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज हम आपके लिए बहुत ही खूबसूरत toran design लेके आए हैं और इस toran को हमने बड़ी साइज़ में बनाया है। इसकी लंबाई है छत्तीस इंच। देख सकते हैं हमने फूलों वाला toran design तैयार किया है जो बहुत ही खूबसूरत है। आप इसको दरवाजे पे लगाएंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। और यहाँ पे हम लटका के भी दिखा दे रहे हैं, देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। आप इसको ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स और अपने फैमिली फ्रेंड्स को, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि ऐसे design आपके दोस्त सीख सकें। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा। और इस toran को बनाना चाहते हैं फ्रेंड्स तो इसमें ऊन कितना लगा हुआ है सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बनाने से पहले एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा और video पे बने रहिएगा, video को पूरा देखिएगा। अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स इस toran को हम बनाना स्टार्ट करते हैं। बहुत ही खूबसूरत है, आप इसको पूरा देखिएगा। क्रोशिया की साइज़ है 3mm और ऊन जो हमने लिया है 4 प्लाई का है। और सबसे पहले हम पट्टी बनाना स्टार्ट करेंगे। तो एक चेन हमने बना लिया है, दो, तीन, चार, तो इसी तरह से काउंट करते हुए बारह चेन हमें तैयार करना है। तो बारह चेन यहाँ पे हमने बना लिया है फ्रेंड्स। अब देखिए जो फर्स्ट ये वाला चेन है इसमें से हम धागा निकालते हुए और बंद करके फिर हम धागा क्रोशिया में रखेंगे। फिर उसी तरह नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा निकालते हुए बंद करके क्रोशिया में रखना है। तो एक एक फंदे में से धागा निकालते हुए बंद करके धागा में क्रोशिया में रखना है। तो इसी तरह से आगे हम सारे फंदे में से धागा निकाल के क्रोशिया में ले ले रहे हैं। पट्टी भी बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, आप बस video को देखते रहिए, आपको समझ में आ जाएगा। बिल्कुल ही सिंपल है पट्टी। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हमने लास्ट तक फंदे को निकाल लिया है और इसमें टोटल बारह फंदे हैं। पहले हम दो फंदा बंद करेंगे, उसके बाद एक एक करके बंद करना है इस तरह से। तो लास्ट तक एक एक फंदे को हम बंद कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से बनाना है। अब यहाँ पे एक चेन बना के फिर देखिए फर्स्ट वाला जो फंदा है वहाँ से धागा निकाल के हम क्रोशिया में लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है। तो एक एक फंदे में से एक एक धागा निकाल के हम क्रोशिया में लेंगे। तो इसी तरह से हम सारे फंदे में से धागा निकाल ले रहे हैं।
और जो लास्ट का फंदा रहेगा फ्रेंड्स, उसमें से हमें दो फंदा निकालना है। ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स, हमने धागे को निकाल लिया है सभी फंदों में से। अब इसको हम बंद करेंगे। अब यहाँ पे हम दो दो फंदा बंद करेंगे इस तरह से। देखिए इसके अंदर दो धागा है। फिर देखिए यहाँ पे हम दो धागा रख के इसको अंदर बंद करेंगे। तो इसी तरह से दो दो धागा रख के लास्ट तक इसको बंद कर लेना है। तो ये देखिए लास्ट तक हमने इसको बंद कर लिया है। फिर यहाँ पे एक चेन बनाएंगे, थोड़ा सा हमें धागा ऊपर की तरफ खींचना है। फिर देखिए फर्स्ट वाले फंदे में से धागा निकाल क्रोशिया में लेना है, फिर नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा निकाल क्रोशिया में लेना है। इसी तरह से सभी फंदे में से धागे निकाल लेंगे। जो लास्ट का रहेगा उसमें हम दो धागा निकालेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, लास्ट वाला जो फंदा है इसमें हम दो बार धागा निकालेंगे इस तरह से। ये देखिए दो बार धागा हमने निकाल लिया है। अब इसको बंद करेंगे तो दो धागा रख के बंद करना है। इसी तरह से दो दो धागा रख के लास्ट तक इसको बना लेना है। तो इसी तरह से इस पट्टी को लंबाई बढ़ा लेनी है फ्रेंड्स। जितना आपका दरवाज़ा हो उतना बड़ा आप इसे इसी तरह से बनाते जाइए, लाइन बनता जाएगा। तो आगे इसी तरह से इसकी लंबाई बढ़ा लेनी है फ्रेंड्स। तो आगे मैं इसको थोड़ा सा और बड़ा बना के दिखा दे रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे थोड़ा सा और बड़ा बना लिया है, क्योंकि मैंने पट्टी बना लिया है इसीलिए मैं थोड़े में दिखा दे रही हूँ। इसको देखिए बंद करना भी मैं बता दे रही हूँ। इस तरह से धागा निकालते हुए फिर बंद करके क्रोशिया में रखेंगे। नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा निकाल के इसको बंद करके क्रोशिया में रखेंगे। इसी तरह से जैसे हमने स्टार्टिंग में बनाया था सेम उसी तरह से हमें लास्ट में भी बनाना है। तो सभी फंदे में से मैं धागे को निकाल ले रही हूँ। इस तरह से आप पट्टी को उतार सकते हैं। और लास्ट वाले फंदे में आप चाहे तो एक बार और ले सकते हैं धागा, अगर आपको नहीं लेना है तो नहीं ले सकते हैं, पर मैंने ले लिया है। अब यहाँ पे इसको बंद करेंगे, पहले दो धागा रखेंगे, उसके बाद एक एक करके बंद करना है। इसको लास्ट तक बनाना है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से धागे को यहाँ पे कट कर देना है। तो जैसे हमने स्टार्टिंग में बनाया था सेम उसी तरह से यहाँ लास्ट में भी हमने बना लिया है। ये देखिए, अब इसके आगे हम धागा चेंज करेंगे, इसका बॉर्डर बनाएंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से किनारे से जो फंदा है वहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं और यहाँ पे हम बनाएंगे सिंगल क्रोशिया। तो इसमें तीन सिंगल क्रोशिया तैयार करेंगे। जो किनारे का रहेगा उसमें तीन बनेगा इस तरह से। और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में एक सिंगल क्रोशिया, नेक्स्ट वाले फंदे में एक सिंगल क्रोशिया। तो इसी तरह से एक एक बनाएंगे। और ये देखिए जो लास्ट का फंदा रहेगा इसमें हमें तीन सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो यहाँ पे मैंने तीन सिंगल क्रोशिया बना लिया है। अब देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में यहाँ पे बनाएंगे दो सिंगल क्रोशिया और फिर नेक्स्ट वाले फंदे में तीन सिंगल क्रोशिया और नेक्स्ट वाले फंदे में दो सिंगल क्रोशिया। तो एक में दो बनाएंगे और एक में तीन बनाएंगे। इसी तरह से इस लाइन को हम चारों तरफ से कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने पट्टी को बना के तैयार कर लिया है और पट्टी की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जितना बड़ा आप बनाना चाहें। और हमने जो पट्टी बनाया है तो इसकी लंबाई हमने छत्तीस इंच रखा है, तो आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। अब इसके आगे हम इसका toran बनाना बताएंगे। सबसे पहले तो मैजिक रिंग बनाएंगे इस तरह से। देखिए उंगली में हमने धागे को लपेटा है और ऊपर से देखिए हमने क्रोशिया की मदद से धागा खींच लिया है। इसके आगे बनाएंगे तीन चैन। तीन चैन बनाने के बाद बनाएंगे डबल क्रोशिया। एक डबल क्रोशिया हो गया, फिर एक और बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बन गया चैन को लेके। फिर बीच में दो चैन बनाएंगे, उसके बाद हम बनाएंगे तीन डबल क्रोशिया। और इस तरह से बनेगा फ्रेंड्स। और यहाँ पे बनाना है दो चैन। दो चैन बनाने के बाद फिर हम बनाएंगे तीन डबल क्रोशिया। तो इसी तरह से बनाना है। तीन तीन डबल क्रोशिया रहेगा, बीच में दो चैन रहेगा। तो इसी तरह से हम इसको बना ले रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, एक दो तीन चार पाँच छः और यहाँ पे हमने दो चैन बना लिया है। तो इस तरह से छः design तैयार करना है। अब मैजिक रिंग जो है इसको हम बंद कर देंगे। धागे को इस तरह से खींच लेंगे तो मैजिक रिंग बंद हो जाएगा।
अब जहाँ से हमने बनाना स्टार्ट किया था, देखिए चैन के फंदे में इसको लॉक कर देना है। तो इस तरह से बनेगा, ये देखिए गोला बन गया है। अब इसके आगे एक चैन बनाएँगे और थोड़ा सा धागे में खींचना है इस तरह से। अब यहाँ पे जो तीन डबल क्रोशिया देखिए बनाया है, दोनों फंदों में से क्रोशिया को डालेंगे, फिर से मैं दिखा दे रही हूँ इस तरह से। थोड़ा सा हाथों से इसको मोड़ लेंगे और इसके फंदे में से पाँच राउंड धागा हम निकाल के क्रोशिया में लेंगे। तो धागा हमने निकाल लिया है, इसको हम एक साथ बंद करेंगे इस तरह से। बंद करने के बाद चार चेन बनाएँगे। चार चेन बनाने के बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे नेक्स्ट वाला जो डबल क्रोशिया है, अब देखिए इसी तरह फिर इसके फंदे में इस तरह से डालेंगे क्रोशिया को और फिर इस तरह से हाथों से मोड़ लेंगे तो हमें धागा निकालने में आसानी होगी। तो यहाँ पर भी हम पाँच राउंड धागा निकाल के क्रोशिया में लेंगे और धागे को एक साथ बंद कर देना है। अब यहाँ पे चार चेन बनाएँगे, फिर नेक्स्ट वाले फंदे में से उसी तरह से फिर हमें धागा निकालना है। ये देखिए, तो क्रोशिया को यहाँ से डालेंगे और फिर हाथों से मोड़ते हुए धागे को निकाल लेंगे और निकालने के बाद सभी फंदों को साथ में बंद कर देना है और इसके आगे बनाएँगे चार चैन। तो इसी तरह से एक एक पफ और चार चैन तैयार करना है। तो आगे फ्रेंड्स यहाँ पे मैं देखिए इस तरह से निकाल ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने छः डिजाइनें बना दिया है, ये फूल के जैसा डिजाइन बनेगा। और यहाँ पे मैंने चार चैन देखिए लास्ट में बनाया है। अब जहाँ से हमने स्टार्टिंग किया था देखिए उसके फंदे में लाके यहाँ पे इसको लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद धागे को चैन के अंदर कर लेना है और यहाँ पे बनाएँगे तीन चैन। तीन चैन बनाने के बाद बनाएँगे तीन डबल क्रोशिया। ये देखिए तीन डबल क्रोशिया और एक चैन, तो चार डबल क्रोशिया हो गया। फिर इसके आगे हमें चार चैन बनाना है और नेक्स्ट वाले देखिए चैन के फंदे में बनाएँगे चार डबल क्रोशिया। चार डबल क्रोशिया बन गया। फिर आगे चार चेन बनाएँगे और फिर नेक्स्ट वाले फंदे में चार डबल क्रोशिया तैयार करेंगे। तो यहाँ पे चार डबल क्रोशिया हमने बना लिया है और यहाँ पे चार चेन करके फिर नेक्स्ट वाले फंदे में चार डबल क्रोशिया तैयार करेंगे। तो इसी तरह से लास्ट तक इसको हम बना ले रहे हैं दिखाते हुए।
तो चार चैन हमने बना लिया है फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से बनेगा। तो छः डिजाइन इसमें आएगा। अब यहाँ पे देखिए जहाँ से हमने स्टार्टिंग किया है पहले वहाँ पे इसको बंद कर देंगे इस तरह से। और धागे को देखिए आगे की तरफ कर लेना है। और यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन। और फिर देखिए इसी के फंदे में बनाएंगे डबल क्रोशिया, नेक्स्ट वाले फंदे में डबल क्रोशिया। और यहाँ पे देखिए चैन के आगे की तरफ हम दो डबल क्रोशिया तैयार करेंगे इस तरह से। तो इसमें टोटल पांच डबल क्रोशिया बना है। फिर हम चार चैन बनाएंगे। और यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में एक हमें स्किप करना है, फिर नेक्स्ट वाले फंदे में से डबल क्रोशिया तैयार करना है। नेक्स्ट वाले फंदे में डबल क्रोशिया, एक एक फंदे में एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। और चैन के फंदे में हमें दो डबल क्रोशिया बनाना है। यहाँ पे टोटल इसमें पांच डबल क्रोशिया हो गया। फिर चार चैन बनाएंगे। इसी तरह से आगे वाला भी लाइन कंप्लीट करना है। और आगे देखिए एक फंदा में स्किप करके बनाना है, जैसे हमने इसको बनाया है, दो लाइन हमने बना के दिखाया, उसी तरह से हम बना ले रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लाइन हमने लास्ट तक बना लिया है। यहाँ पे चार चेन हमने बनाया है और लास्ट में इसको हम बंद कर देंगे। बंद करने के बाद देखिए धागे को आगे की तरफ करना है, एक फंदा हम आगे की तरफ करेंगे। फिर यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन और इसी के फंदे में बनाएंगे डबल क्रोशिया इस तरह से। फिर देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में डबल क्रोशिया, नेक्स्ट वाले फंदे में डबल क्रोशिया और यहाँ पे जो किनारे पे रहेगा चैन के फंदे में दो डबल क्रोशिया बनेगा। तो यहाँ पे दो दो डबल क्रोशिया करके इसको बढ़ाना है और इसमें टोटल छः डबल क्रोशिया बन गया है। फिर आगे हम चार चेन बनाएंगे। फिर देखिए एक फंदा में स्किप करना है, नेक्स्ट वाले फंदे में से डबल क्रोशिया तैयार करना है और नेक्स्ट वाले फंदे में से, तो इसी तरह से इसको बनाना है। आगे तक हम बना ले रहे हैं। चैन के फंदे में बनाएंगे दो डबल क्रोशिया। टोटल इसमें छः डबल क्रोशिया बना है। इसके आगे चार चेन बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दो design में हमने आपको बना के दिखाया है। इसी तरह से इसे हमें कंप्लीट कर लेना है।
तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से design बन जाएगा और धागा हमने कट कर देना है क्योंकि हमें ये design तीन ही लाइन का बनाना है। और इसको मैं दिखा दे रही हूँ, एक, दो, तीन। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने तीन ही लाइन में इसे कंप्लीट कर लिया है और धागा यहाँ पे कट कर दिया है। इसके आगे जो बीच का देखिए फूल है, यहाँ पे हम दूसरा धागा लगाएंगे। तो ये देखिए जो चैन का फंदा है, इसी में से हम पहले धागे को नोट लगाते हुए निकालेंगे और यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन। देखिए तीन चैन बनाने के बाद अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये जो पफ है ये वाला, इसी के फंदे में, ये देखिए बीच वाले फंदे में क्रोशिया को डालेंगे तो जाली की तरफ हमें क्रोशिया को निकालना है। इस तरह से यहाँ पे निकाल के सिंगल क्रोशिया से इसको बंद कर देंगे। बंद करने के बाद बनाएंगे तीन चैन और देखिए इसी के फंदे में यहाँ पे इस तरह से क्रोशिया को डालेंगे और धागा निकालते हुए इसको लॉक करना है इस तरह से। फिर इसके आगे बनाएंगे तीन चैन और यहाँ पे देखिए इसके आगे ये जो चैन का फंदा है ये वाला, यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया से इसको बंद कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से design बनेगा। फिर इसके आगे बनाएंगे तीन चैन और पफ के फंदे में क्रोशिया को डालेंगे इस तरह से। यहाँ से डालना है और जाली के अंदर से निकालना है इस तरह से देखिए। और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। फिर यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन और इसी के फंदे में से धागा निकालते हुए दो का एक करना है इस तरह से। फिर इसके आगे तीन चैन और देखिए यहाँ पे ये जो फंदा है यहाँ पे लाके सिंगल क्रोशिया से इसको बंद कर देना है। और यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन। पफ के फंदे में क्रोशिया को डालना है। तो यहाँ पे देखिए जाली के अंदर हमें निकालना है क्रोशिया को और फिर बनाएंगे तीन चैन और धागा निकालते हुए इसको लॉक कर लेना है इस तरह से। फिर यहाँ पे बनाएंगे तीन चैन और देखिए यहाँ पे लाके इसको बंद कर देंगे सिंगल क्रोशिया से। तो इस तरह से बनाने से फूल का design बन जाएगा और देखने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। ये देखिए आप चाहे तो कई कलर में बना सकते हैं, पर मैं एक ही कलर में इसे बना रही हूँ। तो इसी तरह से बनाते हुए फ्रेंड्स मैं सारे पफ में design बना ले रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये फूल का design बन गया है, बहुत ही देखने में अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से इस टिक्की को हमें तैयार करना है। अब दूसरी टिक्की हम बनाएंगे तो इसी में अब जोड़ेंगे हम।
तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये दो लाइन हमने बना के कंप्लीट कर लिया है और तीसरी लाइन का देखिए एक design हमने बना लिया है। दूसरे design में हम टिक्की को जोड़ेंगे। तो एक यहाँ पे हमने डबल क्रोशिया बना लिया है, बिल्कुल उसी तरह से बनाना है। अब यहाँ पे हमने फर्स्ट वाली टिक्की लिया है और देखिए चैन के चैन के आगे वाले फंदे से, चैन के फंदे से हमें स्टार्ट करना है। डबल क्रोशिया के फंदे से नहीं, मैंने चैन के फंदे से ही देखिए यहाँ से धागा हमने निकाल लिया है। और फिर यहाँ पे बनाएंगे नेक्स्ट वाले फंदे में डबल क्रोशिया। इस तरह से देखिए डबल क्रोशिया हमने बना लिया है। अब यहाँ से हम क्रोशिया को निकालेंगे और जो फर्स्ट वाला देखिए डबल क्रोशिया है यहाँ से हम डालेंगे और ये देखिए जो धागा है इसके अंदर से निकालना है इस तरह से नीचे की तरफ से। फिर यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में डबल क्रोशिया, फिर धागे को यहाँ से क्रोशिया को निकालेंगे, फिर नेक्स्ट वाले फंदे में क्रोशिया को डालेंगे और धागा देखिए नीचे की तरफ से हमें ऊपर करना है। फिर इसके आगे देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में डबल क्रोशिया और यहाँ फिर उसी तरह से देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा हम नीचे की तरफ से ऊपर करेंगे और यहाँ पे बनाएंगे चैन के फंदे में बनाना है डबल क्रोशिया। और देखिए इस तरह से धागे को निकालेंगे नीचे की तरफ से और यहाँ पे बनाएंगे एक और डबल क्रोशिया। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे चैन के फंदे में यहाँ से हम निकाल ले रहे हैं और जो फर्स्ट का टिक्की है उसमें देखिए लास्ट डबल क्रोशिया यहाँ पे बचा है। इसके आगे चार चेन बनाएंगे। चार चेन बना के देखिए इसके आगे नेक्स्ट वाले design में तैयार करना है। यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे तो एक फंदा देखिए हमने छोड़ के नेक्स्ट वाले फंदे में से बनाना स्टार्ट किया है। तो एक एक फंदे में से एक एक बनाएंगे और चैन के फंदे में दो डबल क्रोशिया तैयार करना है इस तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ज्वाइंट होगा, मैं इसको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए दोनों साइड का टिक्की है, बीच में देखिए यहाँ पे हमने ज्वाइंट कर दिया है। इस तरह से हमें जोड़ना है दोनों टिक्की को। अब यहाँ पे मैं इस टिक्की को पूरा बना ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स हमने दोनों टिक्की को जोड़ लिया है, इसी तरह से जोड़ना है। अब यहाँ पे तीसरी टिक्की हम जोड़ना बताएंगे। तो फर्स्ट वाला design बना ही लेना है, दूसरे वाले design में हम जोड़ते हैं। और यहाँ पे देखिए एक फंदा में स्किप करके नेक्स्ट वाले फंदे में डबल क्रोशिया तैयार करना है। अब यहाँ पे टिक्की को लेना है इस तरह से। तो चैन के यहाँ देखिए जो चैन है यहाँ से हम पहले धागे को निकाल ले रहे हैं इस तरह से इसके अंदर से। और यहाँ पे नेक्स्ट वाले फंदे में बनाएंगे डबल क्रोशिया।
और यहाँ पे क्रोशिया को देखिए निकाल लेना है। और ये देखिए जो डबल क्रोशिया का ये फंदा है फर्स्ट वाला, यहाँ से क्रोशिया को डालेंगे और धागे को नीचे की तरफ से ऊपर करना है इस तरह से। फिर नेक्स्ट वाले फंदे में बनाएंगे डबल क्रोशिया और फिर देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा निकालना है इस तरह से। फिर नेक्स्ट वाले फंदे में बनाना है डबल क्रोशिया। तो धागा हमें देखिए इसी तरह से एक एक डबल क्रोशिया के फंदे में से नीचे की तरफ से निकालना है। एक साइड से हमें निकालेंगे और एक साइड में हम बनाएंगे, इसी तरह से इसको जोड़ना है। और नेक्स्ट वाले फंदे में से देखिए धागे को नीचे की तरफ से निकाल लेना है इस तरह से। और यहाँ पे बनाएंगे चार चेन। तो ये देखिए फ्रेंड्स एक design यहाँ पे हमने जोड़ लिया है, ये देखिए जॉइंट हो गया है। इसके आगे अब हम दूसरी टिक्की में ये तीसरा वाला जोड़ेंगे और यहाँ पे एक फंदा स्किप करके नेक्स्ट वाले फंदे में देखिए डबल क्रोशिया बना रहे हैं और यहाँ से क्रोशिया को निकालेंगे। अभी जो दूसरा टिक्की है इसके आगे का देखिए यहाँ से चैन के फंदे में से पहले हम धागे को निकाल ले रहे हैं इस तरह से। और फिर इसके आगे देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ पे देखिए फर्स्ट वाले डबल क्रोशिया के फंदे में से नीचे से धागा निकालेंगे। फिर नेक्स्ट वाले फंदे में बनाएंगे डबल क्रोशिया। एक साइड में हमें डबल क्रोशिया बनाना है और एक साइड में डबल क्रोशिया के फंदे में से धागा निकालते हुए बनाना है। तो इसी तरह से लास्ट तक इसको हम बना ले रहे हैं लॉक करते हुए। और लास्ट में देखिए फ्रेंड्स एक डबल क्रोशिया हमारा बचता है। फिर यहाँ पे चार चेन बना के फिर यहाँ पे बनाएंगे डबल क्रोशिया। ये देखिए मैं दिखा दे रही हूँ, दोनों जॉइंट हो गया है यहाँ पे, इस तरह से देखिए जुड़ेगा। तो दो फूल हमने जोड़ के दिखाया फ्रेंड्स। ये देखिए एक वाला यहाँ पे ज्वाइंट किया, फिर यहाँ पे ज्वाइंट किया इस तरह से। अब इसको हम कंप्लीट बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दो जोड़ हमने लगाया इसमें यहाँ पे इस तरह से, तो इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। फिर इसके आगे देखिए यहाँ पे दो जोड़ लगाएंगे, फिर इसको हम गोला कंप्लीट कर लेंगे इस तरह से। इसी तरह से हमें बना लेना है और लास्ट का जो रहेगा उसमें तीन जोड़ लगेगा, तो उसी तरह से उसके भी बना लेना है। तो इसमें देखिए छः टिक्की हमने जोड़ लिया है फ्रेंड्स, इस तरह से बनेगा, एक गोला बन गया है। अभी इसमें हम तीन टिक्कियाँ और जोड़ेंगे तो ये त्रिकोण आकार में बन जाएगा। तो एक देखिए यहाँ पे हमें जोड़ना है, तो यहाँ पे भी हमें दो लॉक लगाने हैं, फिर गोला बनेगा। और एक गोला हमें यहाँ पे स्किप करके फिर देखिए यहाँ पे एक गोला तैयार करना है, फिर यहाँ पे स्किप करना है, फिर यहाँ पे एक गोला तैयार कर लेना है। आगे हम इसको बना लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक गोला हमने यहाँ पे बना लिया, इसमें दो लॉक लगाया है और ये एक गोला हमने यहाँ पे तैयार कर लिया है। बीच में देखिए एक हमने स्किप कर दिया है, इसके आगे देखिए मैं इसको दिखा दे रही हूँ। और यहाँ पे हमने स्किप किया है, फिर यहाँ पे हमने गोला तैयार कर लिया है। तो ये त्रिकोण आकार का बन गया है इस तरह से। अब इसके आगे फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए इसमें हमने बॉर्डर बनाया है, तो मैं बॉर्डर बना के दिखा दे रही हूँ किस तरह से बनेगा। और बॉर्डर यहाँ पे हमने तैयार कर लिया है, पर हम थोड़ा सा आपको दिखाएंगे किस तरह से बनेगा। ये देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा निकाल रहे हैं इस तरह से, और इनको हम बंद कर देंगे दोनों फंदों को। फिर देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से क्रोशिया को डालेंगे और धागा निकालेंगे, फिर दोनों फंदों को बंद करेंगे, फिर नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा निकाल के दोनों फंदों को बंद कर देना है। तो इस तरह से बॉर्डर तैयार हो जाएगा। तो बॉर्डर यहाँ पे जब बन जाएगा तो ये जो है कि टाइट हो जाएगा फ्रेंड्स, लूज नहीं रहेगा, इसीलिए मैं यहाँ पे बॉर्डर बना दे रही हूँ। और चैन के फंदे में हम बनाएंगे चार सिंगल क्रोशिया। तो चार सिंगल क्रोशिया यहाँ पे बन गया है। और यहाँ पे देखिए इसके आगे वाला जो चैन है इसमें भी हम चार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे उल्टा तरफ से। ये देखिए इस तरह से बनेगा। दोनों फंदे में से हमने चार चार सिंगल क्रोशिया बनाया। फिर यहाँ पे देखिए जो डबल क्रोशिया का फंदा है इसमें एक एक करके हम बनाएंगे, एक एक फंदे में एक एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से देखिए इस बॉर्डर को हम आगे कंप्लीट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बॉर्डर हमने बना के कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए मैं दिखा दे रही हूँ चारों तरफ से ये बॉर्डर बन गया है। अब यहाँ पे हम इसका झालर बनाएंगे। तो इस तरह से उंगली में देखिए धागे को लपेटना है। तो बारह राउंड मैं यहाँ पे धागे को लपेट ले रही हूँ। झालर को आप अपने हिसाब से मोटाई दे सकते हैं। और यहाँ पे धागे को कट कर देंगे और यहाँ पे एक धागा लेंगे बीच वाले फंदे में देखिए इस तरह से धागे को डाल के और यहाँ पे हम अच्छे से इसको नोट लगा देंगे। इस तरह से टाइट यहाँ पे इसको बांध लेंगे। और फिर देखिए इस तरह से इसको पकड़ेंगे और देखिए फिर जो धागा रहेगा यहाँ पे इसको इस तरह से एक दो बार लपेट के और फिर यहाँ पे नोट लगा देंगे। तो इस तरह से झालर बनता है। और फिर धागे को हम बराबर करके इसको कट करेंगे।
तो फ्रेंड्स ये देखिए इस तरह से धागे को आप बराबर करके पकड़ लीजिए हाथों में और फिर यहाँ पे धागे को कट करते हुए इसे हम बराबर बना लेंगे। ये देखिए यहाँ पे बराबर हो गया है। तो इसी तरह से सारे झालर को तैयार करना है और इसमें हमें टोटल अठारह झालर तैयार करना है। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने सारे झालर को तैयार कर लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स सुई धागे की मदद से इस झालर को हम तोरण में लगाएंगे। और यहाँ पे देखिए ये जो design है इसी design के बीच में देखिए फ्रेंड्स इसको हम नोट लगा देंगे। तो अच्छे से यहाँ पे दो बार तीन बार नोट लगा लेंगे ताकि ये धागा ना खुले। और इसको हम गांठ लगा देंगे और धागा कट कर देंगे। और जो बड़ा रहेगा धागा उसको अंदर की तरफ करके छुपा देंगे ताकि धागा ना दिखे। क्रोशिया की मदद से इसको हम अंदर कर लेंगे और जो दिखेगा उसको हम कट कर देंगे। तो इस तरह से झालर को लगाना है फ्रेंड्स। ये देखिए सुई धागे की मदद से इसको हम लगा लेंगे। तो मैं दिखा दे रही हूँ जहाँ जहाँ design है सब design के अंदर इसको लगाना है इस तरह से। एक गोले में दो design रहेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, और नीचे वाले गोले में चार design है तो यहाँ पे हमने चार झालर लगा दिया है। तो इसी तरह से झालर देखिए लगा लेना है। तो एक पार्ट हमने ये बना लिया है, इसी तरह से हमें दूसरा भी पार्ट तैयार करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स दूसरा भी पार्ट हमने तैयार कर लिया है। अब इसको हम पट्टी में लगाना बताएंगे। तो इनको बनाने में फ्रेंड्स बहुत ही कम समय लगा और बनाने में आपको उबन भी नहीं आएगा, अच्छा लगेगा इसे design बनाने में। तो इसके आगे अब हम पट्टी लगाना बताएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हम पट्टी पहले रख लेंगे। और देखिए यहाँ पे ये जो चैन का फंदा ये बना है इसी में हमें यहाँ पे सुई धागे की मदद से नोट लगाना है। ये देखिए इस तरह से इसके बीच वाले फंदे में। और यहाँ पे देखिए पहले तो इस तरह से पट्टी को उल्टा कर लेंगे और सुई धागे की मदद से यहाँ पे देखिए चैन के फंदे में जो चैन है उसी के फंदे में मैं यहाँ पे नोट लगा दे रही हूँ। तो इसी तरह से नोट लगाते हुए यहाँ पे इसको अच्छे से सील लेंगे ताकि धागा ना निकले।
तो यहाँ पे गांठ लगा के धागे को कट कर दे रहे हैं। आप चाहे तो पट्टी में से ही धागे को आगे की साइड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे धागे को अलग अलग करके सिलाई लगाऊंगी और जो धागा दिखेगा उसे अंदर की तरफ छुपा देंगे और जो बड़ी साइज का रहेगा उसे कट कर देंगे इस तरह से। ये देखिए यहाँ पे हमने नोट लगा दिया इसको। फिर यहाँ पे इसके आगे देखिए यहाँ पे लगाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमने ज्वाइंट कर लिया है इस तरह से, सुई धागे की मदद से हमने इसको ज्वाइंट कर लिया है। और ये मैं दिखा दे रही हूँ, ये देखिए बहुत ही लंबा toran है और बहुत ही खूबसूरत है। आप इसको ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से मैं दिखा दे रही हूँ, इसको मैं खोल के दिखा दे रही हूँ एक एक करके। ये देखिए दो पार्ट में बहुत ही खूबसूरत है, आप इसको बनाइए और दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि अच्छी design सीख सकें। और कमेंट में बताइएगा design कैसा है। और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए। और पूरा video देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले video में किसी नए design के साथ। Thankyou.